पब्लाऊज कोछ के 4 वीडियो में फ्रेंज आगे विडियो में एक बात मैंने बताई थी कि हम जो ब्लाऊज बनाते हैं तो ब्लाऊज का हर वो पार्ट बोली के जिस जिस पार्ट के लिए बनाए वहीं पे वो प्लेस होना चाहिए परफेक्ट वहीं पे बैठना चाहिए तो समझो हमारा ब्लाउस ओक है इसमें कोई प्रॉब्लम्स नहीं है तो इसको मैं तोड़ा डीटेल से समझाना चाहता हूँ परफेक्ट ब्लाउस फिटिंग के लिए ब्लाउस को मैंने फोर स्टेप में डिवाइट किया हूँ चार स्टेप आपके जब क्लियर हो जाता है तो आपका ब्लाउस ओक्के होता है परफेक्ट फिट होता है कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं होती है तो ये चार स्टेप क्या है इसको मैं एक example देखे आपको पहले समझाऊंगा ठीक है तो वीडियो को ध्यान से देखना है और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना ठीक है तो आईए friends सबसे पहले समझते है कि ये चार स्टैप कौन से है स्टैप वैसे बहुत सारे होते है मगर ये जो चार स्टैप है वो most important है अच्छी fitting के लिए ये चार स्टैप clear होना बहुत ही ज़रूरी है ये चार स्टैप हमारे clear हो जाते है तो हमारे blouse की fitting अच्छी आती है तो इस चीज को मैं आपको example दे के समझाने वाला हो suppose के ये मैंने blouse का cutting किया हो अभी इसको मैं dummy पे draft करके दिखाऊंगा और वो चार स्टैप कौन से कैसे clear होते है ये आपको मैं dummy पे समझाता हूँ तो friends अभी इधर ध्यान से देखना जब ये blouse पहना जाता है तो सबसे पहले ये जो blouse का highest part होता है तो यहाँ पे hold होता है पहनने के बाद ये है इधर hold होने के बाद ये जो हमारी center front line होती है वो straight होती है तो ये line तो हमारी straight गिनने वाली है तो friends अगर हमारा collar ने के तो इधर hold होगा deep ने के तो इधर hold होगा सबसे पहले deep ने को या collar ने को measurement आपको जैसे बता है सब blouse का एक ही तरह से लेना है इस बाद का आपको ज्यान रखना है अभी इधर blouse hold होने के बाद जो हमारा first step होता है shoulder slope shoulder slope body पे जितना shoulder slope है जितना body पे shoulder down है उतना ही अगर आपने down किया है तो आपका जो पहला step clear हो जाएगा यह shoulder वही ही रुकेगा जहाँ पे उसकी जगा है ठीक है तो यह आपका shoulder slope अगर perfect है तो आपका first step clear हो गए second step होता है armhole का फ्रेंस armhole armhole अगर आपका perfect कटा है तो उसकी जगे है जहाँ पे उसका placement होना चाहिए ठीक है वही पे होगा तो यह आपका second step clear हो जाएगा second step clear होना मतलब अपका upper chest के उपर का पूरा part आपका okay ठीक है proper है अब तीसरा step के आफ्रेंस dart point dart point आपका वही पे आना चाहिए जहाँ पे उसकी जगे है ठीक है आगे पीछे नहीं होना चाहिए dart point का हमरे पास measurement होता है dart point की length with उसकी measurement करके निकाल सकता है calculation भी होता है size के हिसाब से भी हम रख सकता है तो dart point में इतना issue नहीं है मगर अच्छे fitting के लिए ये भी step clear होना बहुत ज़रूरी है सबसे पहले आपको ये बता दू कि जो center front line होती है हमारी straight होती है और इसी तरह ये जो side की line होती है side में कोई shape नहीं होता है straight होता है side एक दम flat होती है तो हमारी जो blouse में side की जो line होगी वो भी straight होगी ठीक है तो अभी हमारा 4 step क्या है फ्रेंट 4 step है dart dart friends breast के हिसाब से size के हिसाब से burst के उबार के हिसाब से perfect dart आपका लगना बहुत ज़रूरी है dart अगर आपका perfect लग गया तो आपका blouse एकदम proper समझोब बन गया इधर आपको कोई जोल जाल कोई wrinkle नहीं आएगा कोई problem नहीं आएगा एकदम perfect blouse का fitting आएगा ठीक है तो यह जो 4 step होते है man होते friends अच्छे fitting के लिए इसको clear करना बहुत ज़रूरी होता है तो हमारा जो first step है shoulder slope का वो third part में तीसरे part में मैं इसको बता दिया हो कि shoulder slope कैसे निकल लाए ठीक है आज जो हमारा second step आर्मोल का है तो आज का वीडियो हमारा आर्मोल पे है आर्मोल को कैसे cutting करेगे तो perfect उसकी जगे पे बैठेगा इसके लिए हमको कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है ठीक है तो चलिए देखते है perfect आर्मोल cutting कैसे होती है friends आर्मोल का एक solder line के घ्राप्टिंग किया था अगर हम solder line से drafting करते है solder के measurement से तो ये जो आर्मोल solder line से हाविच अंदर से जाएगा ठीक है और ये मैंने across front का line लियाओ across front का measurement लियाओ अगर across front का measurement लेते है तो ये line हमारी line को touch करते हुए जाएगी अंदर से नहीं जाएंगी across front के measurement से ये फाइदा है कि जैसे आपको पता चल गया होगा कि front का solder कम होता है front part कम होता है back part बड़ा होता है ठीक है तो इसे हमारा ये जो fitting आता है blouse का front part एक डम clear होता है अगर आपके पास across front का measurement नहीं है तो आप जितना solder है उससे half inch अंदर एक line लगा देना है ठीक है तो friends यहाँ पर परफेक्ट आर्मोल के लिए यह जो आर्मोल की गोलाई होती है ठीक है तो यह जो आर्मोल की गोलाई यह दो gap होता है यह दो measurement होता है इसके उपर depend करता है कि यह गोलाई कितनी आएगी ठीक है तो एक जो measurement यह जो gap होता है हमारे पास यह distance का measurement होता है हमको मिल जाता है automatic यह measurement हमको निकालना होता है ठीक है तो हम इसी gap के सहार है यह distance के सहार है यह measurement के सहार है यह measurement हम निकालेंगे तो इसका तरीका क्या है अगर आप कुर्ती के लिए आर्मोल का ट्राप्टिंग कर रहे हैं तो इधर आपको बस्ट का मेजरमेंट लेना है इधर फुल बस्ट का ये हम ब्लाउस के लिए आर्मोल ट्राप्टिंग कर रहे हैं इसलिए मैं इधर अपर चेस्ट का मेजरमेंट लेने वालू हूँ फुल बस्ट का मेजरमेंट हमारा 10.5 है यह हमारा अलग सबजेक्ट है यह अलमोल का सबजेक्ट है तो यह जो हमारा जब सबजेक्ट आएगा उसी में डिस्कस करेंगे ठीक है? इधर हमारा 10 एन हाप के फुल बस्ट का मार्किंग है अपर चेस्ट में एक इच का डिफरेंस है फुल बस्ट से हमने इधर जितना मार्किंग लगा है उससे हाप इच हम इधर कम लगा देंगे तो इधर मैंने 10 इच पे मार्किंग लगा है ठीक है? और ये है हमारा across front का line अगर आपके पास across front का measurement नहीं है अभी से आप लेना शुरूब कर देना अब आपको across front का measurement हर blouse का लेना है, ठीक है फिलाल अगर नहीं है measurement तो shoulder से half is अंदर marking करना है आपको तो ये हमारा gap अमको मिल गया है, ये measurement मिल गया है यहां। 10 इछ सबसे पहले इधर करें हैं। अभी जितना डिस्टांस हमको मिल रहा है। 7 इछ सबसे жд इछ सबसे मिल रहें। वहीं पर 3 नीच रखना है अभी इसका आर्मॉल मैं 16 ड्रॉ कर रहा हूँ ठीक है 1, 6 तो 16 का हाप होता है 8 8 में 3, 4 इंच और आपको मिलाना है 5 इंच और मिलाना है 8 में 5 इंच मिलाएंगे 3, 4 इंच मिलाएंगे तो 8 एं 3, 4 हो जाएगा ठीक है तो यह हमारा पर्फेक्ट आर्मॉल की लेंच हमको मिल गए दूसरा तरीका यह है फ्रेंस कि यह जो हमको डिस्टंस मिलता है इसमें 3, 4 इंच इदर से माइनस कना है तो यह 3 हीच में से 0.75 निकालेंगे तो 2 and quarter 2.25 सवा 2 हीच आएगा ठीक है तो यह जहां से आर्मॉल हमारा जो सुल्डर स्लोप से सुरू होने वाला है वहाँ पे सवा 2 हीच रखेंगे तो जो आर्मॉल का हाप है तो यह पे मार्किंग लगा लेंगे ठीक है अगर आपने 3, 4 इंच इदर से नहीं निकालना है तो इदर इंक्लूड करना है बड़ा दाना है ठीक है तो इससे जो हमको गोलाई जो मिलती है फ्रैंस आर्मॉल की परफेक्ट हमारा जितना आर्मॉल होता है उतनी गोलाई हमको मिल जाती है ठीक है तो इस तरह से आर्मॉल निकाला जाते है ठीक है और जैसे front में चार step आपको बताया था, उसी तरह back में भी एक step होता है, वो step बहुत most important होता है, उसको भी समझना बहुत ज़रूरी है, तो ये में आपको back का armhole कैसे grafting करना, front का armhole कैसे grafting करना, ये दोनों बताता हूँ. तो friends, सबसे पहले ये line को सीधी कर लेंगे, ये line सीधी कर लेंगे, और सबसे पहले shoulder slope का marking हम लगाएंगे, ठीक है, cross front हमारा 7 है, 7 पर सीधा marking लगा दिया, upper chest हमारा 10 है, ठीक है, ये measurement मैं drafting के वीडियो में बताऊँगा, कैसे निकालते हैं, ठीक है, तो ये हमारा 10 is upper chest है, तो ये 3 इसका हमको difference मिला, ठीक है, तो ये 3 इसको इधर रखेंगे, जहांसे हमारा armhole सुरू होने वाल है, जहांपे shoulder slope बनता है, जि 16 armhole ले रहा हूँ, तो 16 का हाप होता है 8, ठीक है, 3 4 inch और मिला देना है, तो 8 and 3 4, दूसरा तरीका ये है, ये जो हमको measurement मिलता है, इसमें जो 3 पर माइनस करना है, अभी ये जो measurement बचा है, ठीक है, तो ये 2.25 सवा 2 inch, इसको इधर रख देना है, जितना measurement मिला, तो अभी हमको जो ये measurement मिला है, 2.25 सवा 2, उसको रखना है, और जितना armhole है, उसके half पर marking कर दाना है, ठीक है, 8 पर, इधर 3 4 inch बढ़ाना नहीं है, क्योंकि इधर से हमने माइनस कर दिये, अगर ये पूरा measurement अगर हम लेते है, 3 चीज़ है, तो 3 inch को अगर हम इधर रखते है, ये जो हमारा measurement है, तो इसमें फिर हमको armhole का half, प्लस 3 4 inch और बढ़ाना होता है, ठीक है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, तो ये line हमको अब इधर मिल गई, ठीक है, अभी हम upper chest का marking इधर लगा देंगे, एक marking दोनों के center में लगाएंगे, और french curve की मदद से, ये line को मिलाएंगे जले, फिर इधर जो हमारा shoulder का measurement है, ठीक है, वहाँ पे मिला देंगे, इस तरह से, इसके बाद, ये हमारी net line से, ये marking हम कर देंगे, shoulder slope का, तो ये हमारा perfect armhole का measurement निकल गए, ठीक है, ठीक है friends, 16 का हाप होता है, 8, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है friends, आप इधर से minus करके, अगर, जो measurement मिलता है, उससे मिकालेंगे, इधर जो हमको gap मिला, 3 points minus करके, अगर ये measurement इधर रखते है, तो इधर armhole के हाप पे marking लगाना है, अगर ये पूरा measurement इधर हम रखते है, ज और बढ़ा देना है, ठीक है, तो ये हमारा front armhole हो गया, अभी ध्यान से देखना, मैं आपको back का armhole drafting करके बताता हूँ, ठीक है, इसके लिए आपको कौन सी बात का ध्यान रखना है, कौन सी चीज को समझना है, video ध्यान से देखना, अभी friends, इस चीज को ध्यान से देखना, क ठीक है, ये part हमारा clear नहीं होता है, plus back armhole में खिचा हो आता है, तो वो क्यों आता है friends, friends जब blouse पहना जाता है, ठीक है, इधर hold हुआ, ये part इधर hold हो गया, ठीक है, ध्यान से देखना, center front line हमारी, ये सिधी गिर गए, ठीक है, अभी ये हमारी armhole की line है, ये हमारा shoulder है, back armhole हम drafting करते है, तो हमको इसके हिसाब से marking लगाना है, सबसे पहले, ये, ठीक है, अभी friends, ये जो armhole की position है, ठीक है, तो इसकी ये position नहीं रहने वाली, हम लोग अक्सर जो back का armhole cutting करते है, ये line के हिसाब से करते है, ठीक है, ये तरीका गलत है, क्यों, क्योंकि इधर जो dart होता है, dart हम लगता है, तो dart का एक reaction होता है, ये fabric जब इधर आता है, तो ये fabric इधर आता है, ठीक है, जैसे हमारा dart लगेगा, friends, ये, ये, ये चीज को समद लेना, क्योंकि ये सब चीजे कोई नहीं बताएगा, तो ये जब blouse का dart लगता है, friends, तो ये ऐसे लगेगा, ठीक है, इसका reaction क्य होता है, ये fabric इधर आएगा, तो ये fabric नीचे आने वाले है, तो dart लगने के बाद, ये armhole हमारा नीचे आ जाता है, ठीक है, अपने मेरे cutting की video देखी होगी, इसमें आपने ये चीज नॉट किया होगा, कि मैं जब back का marking लगाता हूँ, तो इसको ऐसे खीच के लगाता हूँ, इसका reason क्या है, जब ये हमारा dart लगता है, तो front armhole की position जो होती है, वो नीचे आ जाता है, अगर हमने back armhole इधर से marking किया है, इधर से cutting किया है, तो इसकी position ये है, ठीक है friends, और इसकी position यहाँ पर आ रही है, तो ये जब चीज दोनों joint होगी, तो ये disbalance होगा, इसकी वज़े से क्या है, ये back armhole को खीचेगा, front armhole, और इधर wrinkle create होगे, तो ये जो step friends है, बहुत ही ज़रूरी है, back का कभी भी armhole हम drafting करेंगे, तो इधर अगर बड़ा डाट है, तीन हीच से बड़ा डाट है, तो इधर कम से कम एक निच से पोना हीच हमको back armhole down करना पड़ता है, ठीक है, अ ये हमारे armhole की position आएगी, back armhole के, ठीक है, back armhole ऐसे draft होगा हमारा, फिर ये चीज़ यहाँ पर मिल जाएगी, इससे क्या होता है friends, हमारे problem solve हो जाता है, armhole का हमको perfect measurement मिल जाता है, 16 का half rate हो गया, ठीक है, तो friends आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी, अभी अगर आप dropping के वीडियो आएगे, तो आपको ये चीज़ clearly समझ में आ जाएगी, ठीक है, तो back armhole का drafting ऐसे होता है, अगर 3 इच से बढ़ा data है, तो इधर 1 इच या पोना इच, armhole नीच आएगा back क 2 इच के आज़ पास, 3 इच के अंदर data है, तो half इच, armhole नीचे आएगा हमारा, ठीक है, और ये marking हमारा same रहेगा, तो I hope कि आपके समझ में आ गया होगा, वीडियो अच्छा लगे तो like करना मत बूलना, चैनल पे नए हो तो subscribe कर लेना, ठीक है friends, तो ये चीज़ हम drafting में clearly के रहेगी, अगर इस line से अगर हम armhole का cutting करते है, तो friends, ये armhole इधर है, ये इधर है, ठीक है, अब ये दोनों जब जुड़ेगा, तो इधर का balance खराब होगा, आपने बहुत सारे ऐसे blouse देखे होगे, जिसमें इधर wrinkles होते हैं, ठीक है, back एकदम खिचिवी रहती है, तो इस का reason friends, ये ये, ठीक है, ये step अगर आपने follow नहीं किया, तो ये problem आ सकती है, अभी friends, ये armhole में एक problem हो रहे है, ठीक है, कहीं लोग ना सवाल किया था, कहीं लोग को problem होती है, कब, बस्ट या upper chest का measurement कम हो, और shoulder ज्यादा हो, तो उसमें जो armhole का measurement निकलना होता है, उसमें जो armhole क length निकलने में तकलिफ आती है friends, problem होता है, तो ये जो चीज़ है तोड़ी detail में आपको समझाना पड़ेगी, इसके लिए अलग से video बनाऊँगा, इसके लिए आपको क्या करना है, अगर आपके पास कोई ऐसा figure है, ऐसा measurement है, तो मुझे comment section में आपको measurement बेदना है, shoulder आएगा, full burst, upper chest, cross front और cross back, इतना measurement आपको मुझे देना है, तो मैं वो measurement पर वीडियो बना के, इस type के measurement में किस तरह से cutting होता है, उसका अलग video बना दूँगा, ठीक है friends, friends, I hope, कि आपके समझ में आ गया होगा, वीडियो आपको definitely अच्छी लगी होगी, तो like करना मत बुलना, ठीक है, तो friends, दीजिए इजाज़त मिलते हैं next studio में,